हे गाइस, आज के वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं टॉप फाइव MBA specialization जो कि इंडिया में सबसे ज्यादा पॉपुलर है और सबसे ज्यादा हाई सैलरी भी आपको ऑफर करके देती है। तो वन बाय वन डिस्कस करते हैं। सबसे पहले नंबर पे है आप और मेरी चाहिए थी mba in finance. देखिए, एमबीए में बहुत सारी स्पेशलाइजेशन होती है, आ, तो यहाँ पर जो भी मैं स्पेशलाइजेशन बता रहा हूँ वो मेरे अकॉर्डिंग बता रहा हूँ। हो सकता है आप एमबीए फाइनेंस नहीं करना चाहते हो और किसको नहीं करना है ये भी मैं बताने वाला हूं, तो घबराने की डरने की जरूरत नहीं है। एमबीए फाइनेंस देखिए स्पेसिफिकली उन बच्चों के लिए बनी है जिनको भी अकाउंटिंग में इंटरेस्ट है, प्रैक्टिकल ओरिएंटेड सब्जेक्ट में ज्यादा इंटरेस्ट है, नंबर्स में प्यार है। आ, तो अगर आप ऐसे बच्चे हैं तो आपके लिए एमबीए फाइनेंस बना है। इफ इन केस आपको थ्योरेटिकल पार्ट ज्यादा पसंद है तो ऐसी स्पेशलाइजेशन से आपको दूरी बना के रखनी है। हमेशा से मेरा मोटो यही रहा है कि हर बच्चे को इस तरीके से गाइड कर पाऊं ताकि वो अपने स्ट्रेंथ और इंटरेस्ट के बेसिस पर सही डिसीजन ले पाए, ना कि ट्रेंडिंग क्या चल रहा है, ना ही अपने फ्रेंड या उसके फ्रेंड ने क्या चूज करा है, वो सब दूर रखते हुए आपको वो चीज करनी है जिसमें आप अच्छे हैं, जिस चीज के लिए आप पैशनेट हैं। Is that make sense? चलिए, MBA finance regarded one of the most lucrative career. Lucrative मतलब होता है पैसे वाला, which can land you jobs in investment banking. अच्छा, सीधा प्रोफाइल में आते हैं, राइट? शॉर्ट रखेंगे वीडियो, टू द पॉइंट रखेंगे। Financial analyst, treasury manager, investment manager या investment banking manager, investment banker, financial risk manager, research executive and debt and equity manager. ठीक है, तो ये प्रोफाइल है। सैलरी स्ट्रक्चर आप देख सकते हो। एमबीए फाइनेंस अगर मेरी नजर में पूछें तो सबसे ज्यादा पे करने वाली स्पेशलाइजेशंस में से एक है, क्योंकि ऑब्वियस ही चीज है, अगर आप ये स्पेशलाइजेशंस पे ध्यान देंगे तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट अदा करती है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के सक्सेस में। क्योंकि यार ये फाइनेंशियल मैनेजर या फाइनेंस मैनेजर आउटफ्लो इनफ्लो देख रहा है पैसों का, वो इन्वेस्टमेंट डिसीजन में फर्म की मदद कर रहा है जहां पर रेवेन्यू या तो बहुत ज्यादा एक्सपोनेंशियली ग्रो हो सकता है या फिर लॉस मेकिंग फर्म भी बन सकती है। तो उस दायरे से या उस पॉइंट ऑफ व्यू से एमबीए फाइनेंस बहुत ही ज्यादा क्रूशियल पार्ट है, या फाइनेंशियल जो एस्पेक्ट है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को उसको हैंडल करने वाला जो फाइनेंस मैनेजर होता है वो इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है ऑर्गेनाइजेशन की सक्सेस या फिर फेलियर में। इसी वजह से MBA finance one of the top specialization है। किसको करनी है मैंने आपको क्लियर कर दिया है, ठीक है, ठीक है। MBA in human resource HR, MBA in HR traditional specialization है, लेकिन सालों से चलती आ रही है और अभी भी मेजोरिटी ऑफ द बच्चे mba in hr से ही करते हैं। अच्छा, एचआर उनको बहुत ज्यादा सूट करती है। सबसे पहले तो ये क्लियर कर दूं, ये सिर्फ गर्ल्स के लिए नहीं है, बॉयज भी एचआर करते हैं और जितने भी आप रिक्रूटिंग फर्म में जाएंगे फिफ्टी परसेंट आपको वहां पर बॉयज ही दिखने वाले हैं।
राइट। तो mba in hr theoretical specialization, अगर आपको प्रैक्टिकल में अच्छे नहीं हो, नंबर्स में अच्छे नहीं हो, this can be your specialization, ठीक है। तो यहां पर HR manager, talent acquisitions, HR manager training, HR manager compliance, chief HR officer और एचआर प्रोफेसर, एचआर वगैरह रिलेटेड आप जानते हैं, रिक्रूटिंग वगैरह, स्टाफिंग वगैरह का काम, ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट का काम किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में एचआर के बंदे ही देखते हैं। सैलरी स्ट्रक्चर काफी ज्यादा बेटर है, जैसे जैसे आप आ, एक लेवल पे पहुंच जाएंगे, जितनी अच्छी आपकी ऑर्गेनाइजेशन होगी उतना ज्यादा आप अर्न कर पाएंगे। जी हाँ, ये फिगर पे स्केल के फिगर है, तो वहां से आप करेक्ट भी कर सकते हैं, चेक भी कर सकते हैं। तो काफी अच्छा पे स्केल है mba in hr के प्रोफेशनल्स के लिए भी। Third most popular specialization is mba in marketing. आज के टाइम में डिजिटल मार्केटिंग भी बहुत ज्यादा बूम पे है और कई इंस्टीट्यूट में मार्केटिंग में डिजिटल मार्केटिंग भी इंक्लूड करी जाती है। यहाँ पर रिसर्च एनालिस्ट है, सेल्स मैनेजर है, प्रोडक्ट मैनेजर है, ब्रांड मैनेजर है। काफी अच्छा पे स्केल यहाँ पर भी आपको देखने को मिलता है। मार्केटिंग भी किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का कोर है, क्योंकि अगर आपने प्रोडक्ट बना लिया उसको कहीं ना कहीं आपको प्रमोट करना पड़ेगा और प्रमोशन का काम जो है मार्केटिंग के बंदे से बढ़िया कोई नहीं जानता है, how to market their product और services to the end customer, ठीक है। फोर्थ वन में आते हैं, that is your IT. अगर आप इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, कंप्यूटर वगैरह के सेवी हैं या कंप्यूटर साइंस में अपना कैरियर बनाना चाहते हो, this can be your specialization. यहां पर चीफ टेक्नोलॉजी ऑफिसर है, आईटी मैनेजर है, project manager, IT software operations manager है। ये भी काफी हद तक सिक्सटी परसेंट उन्हीं बच्चों को ज्यादा टैकल करती है, सूट करती है जिनकी रीजनिंग और मैथमेटिक्स थोड़ी स्ट्रांग है, क्योंकि IT by the name itself information technology है, तो कहाँ कहीं ना कहीं आपको टेक्नोलॉजी से खेलना है, टेक्नोलॉजी को ऑपरेट करना है, सॉफ्टवेयर का आपको सिस्टम पता होना चाहिए, कोडिंग वगैरह सॉफ्टवेयर वगैरह से रिलेट करके यहाँ पर सब्जेक्ट आते हैं। तो अगर आपकी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में पकड़ है, आईटी प्रोफेशनल फ्यूचर में बनना चाहते हो, तो this can be your specialization as well. Fifth one is your MBA in operations. Operations management बहुत अहम हिस्सा है आपका डेली में जितने भी या किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की डे टू डे एक्टिविटी में जितने भी इंपॉर्टेंट फैसले होते हैं, इंपॉर्टेंट डे टू डे काम होते हैं, उनको ऑपरेशंस को मैनेज करना आता है। ऑपरेशंस मैनेजमेंट में strategizing, planning, organizing, supervising, execution to increase efficiency and productivity. यहाँ पर operations manager, plant manager, inventory control manager, मतलब ये किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का कोर है। जितनी भी मैन्युफैक्चरिंग या एक्चुअल में जो प्रोडक्ट बनता है ना, वो इनकी ही निगरानी में बनता है, ऑपरेशंस, ठीक है। अगर प्रोडक्ट ही अफेक्टिव नहीं बनेगा, कितनी भी अच्छी मार्केटिंग कर लीजिए, वो यूजलेस होगी, ठीक है। तो ऑपरेशंस कोर है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की सक्सेस का।
वैसे देखा जाए तो सभी कोर हैं, बिना एचआर के, बिना फाइनेंस के, बिना आईटी के बंदों के, बिना ऑपरेशंस के किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को सक्सेसफुल होना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। तो कहीं ना कहीं इसी वजह से ये पांचों स्पेशलाइजेशन के जो इंपॉर्टेंस है बच्चा, आज के टाइम में भी उतनी ही रेलेवेंट है जितनी आज से पांच साल पहले थी। चाहे ऑपरेशंस हो, चाहे वो आईटी हो, चाहे वो मार्केटिंग हो, ये ह्यूमन रिसोर्स हो या फिर फाइनेंस हो, पांचों ही कोर है। और अगर आप इसके अलावा किसी और स्पेशलाइजेशन में ज्यादा इंटरेस्ट दिखाते हैं तो इट्स एब्सोल्युटली फाइन, वहां पर कोई नुकसान नहीं है। अच्छा, ऐसी बात नहीं है कि अगर आपने एमबीए फाइनेंस से कर लिया तो you have to apply for the finance job only, नहीं, हम मार्केटिंग के लिए अप्लाई करिए, एचआर के लिए अप्लाई करिए, आईटी के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। You are open to apply in all the field. यहां पर ये कोई स्पेसिफिक नहीं है कि मार्केटिंग वाला बंदा सिर्फ मार्केटिंग की ही जॉब करेगा। Is that make sense? Clear हो पा रहा है? और दो साल का ज्यादातर जो आपका प्रोग्राम रहता है एमबीए का, फर्स्ट ईयर कॉमन है, सारी चीजें आपको पढ़ाई जाएगी। सेकेंड ईयर से आपका स्पेशलाइजेशन स्पेसिफिक सब्जेक्ट आते हैं। क्लियर हो पा रहा है बच्चा? तो ये थी पांच स्पेशलाइजेशन जो कि आज के टाइम में काफी ज्यादा पॉपुलर है, आने वाले टाइम में भी काफी पॉपुलर होने वाली है और आज से पांच साल पहले भी काफी ये पॉपुलर थी। आती रहेंगी नई स्पेशलाइजेशन, जो कोर है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का, ये पांचों स्पेशलाइजेशन ही मिलकर वो चीजें बनाती है। आप किस स्पेशलाइजेशन से अपना एमबीए करना चाहते हैं मुझे प्लीज कमेंट करके जरूर बताइएगा। और इफ इन केस आप एमबीए से रिलेटेड ऐसी कोई इंफॉर्मेशन चाहते हैं या ढूंढ रहे हैं जहां पर एक ही जगह आपको सारे इंफॉर्मेशन मिल जाए, तो आप चेकआउट कर सकते हैं मेरी वीडियो ई बुक जो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक प्रोवाइड करा रखा है, जहां पर आपको सारे के सारे इंफॉर्मेशन, अगर आप न्यू भी हैं, फ्रेशर हैं, एमबीए के बारे में नहीं जानते हैं, ग्रेजुएट ग्रेजुएशन कर रहे हैं या फिर ग्रेजुएट हैं या फिर इलेवन ट्वेल्थ में हैं, एमबीए से रिलेटेड सब कुछ जानना चाहते हैं, तो आप वीडियो ई बुक को डाउनलोड कर सकते हैं, राइट। तो ये था आज का वीडियो, उम्मीद कर रहा हूँ वीडियो पसंद आया होगा। नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहते हैं प्लीज कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, good bye. पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, क्योंकि आपका भी दिन आएगा। Thank you so much.